Hello students, in this video we will discuss question no.14 which belongs to alkyl halide, aryl halide, class 12 CBSE. बच्चों, इस question का first part जो आप देख पा रहे हो, जिसमें किसी alkyl halide की NAI के साथ reaction की है, acetone as a solvent लिया है और heat किया है. ये एक halogen exchange method है और इस reaction का नाम है frinkalistine reaction, जिसमें क्या होगा? या तो कोई chloro या फिर कोई bromoalkane आएगा और उसका NAI और acetone के साथ में आप reaction कराते हो. तो जहें यहाँ chlorine हो या फिर यहाँ पर अगर bromine भी दे रखा है, तो क्या होगा इनके replacement में, इनके replacement में क्या हो जाएगा? आयोडीन आजाएगा, बहुत simple है, बस आपको कुछ भी नहीं करना, यहाँ iodीन लेकर आना है CL के place पर, और साथ में क्या बनेगा? यहाँ क्या है, तो ने-स एल बन जाएगा, नेक्स्ट रियाक्षन देखते हैं, नेक्स्ट रियाक्षन में आपको दिया है, आलकोहलिक के वेच, आलकोहलिक के वेच, देखो इथनोल लिखा है, इसका मतलब क्या हो कि यहाँ पर 1-2 elimination होगा, दाट मेंस बीटा इलिमिनेशन reaction दे रखी है आपको, और इसमें क्या बनेगा, इसमें कोई अलकीन बनेगा, इसमें एक अलकीन बनेगा, बी आर जिस कार्बन पर लगा है, उसके एजिसेंट कार्बन से हाइडोजन निकल जाएगा, तो डी हाइड्रो हालोजेनेशन रियाक्षन है यह, इस कंपाउन को सब सबसे पहले हम अच्छे से खूल कर लिख लेते हैं, यह कंपाउन दिया है आपको, तो इस प्लेस से आपका बी आर निकल जाएगा, यहां से आपका बी आर चला जाएगा और यहां से एक हाइडोजन निकल जाएगा, कंपाउन क्या बनेगा आपका CH3, CH3, C per double bond and CH2, साथ मे क्या बनेगा, KBR plus H2, reaction आपको समझ आ गई होगी, next reaction देखते हैं बच्छों, mixed reaction में क्या दिया है, एक reagent दिया है, NOH water, यानि aqueous NOH दिया है आपको, यह क्या करता है, यह करता है, nucleophilic substitution reaction देगा, और यह क्या करेगा, यह basically hydrolysis process है, hydrolysis process, तो hydrolysis में क्या होगा, BR के प्लीस पर क्या जाएगा, यह OOH आजाएगा, ठीक है, BR के प्लीस पर क्या जाएगा, बच्छों, OOH आजाएगा, और NaBR बनेगा, plus H2O, और compound क्या बनने वाला है, मैं लिग देते हू, CH3, CH per OH आजाएगा, single bond CH2, single bond CH3, now come to next question, next question में reagent क्या दिया ह है, अगें यह एक नुकलियोफिलिक substitution reaction है, जिसमें BR के प्लीस पर क्या जाएगा, CN आजाएगा, तो यहां पर क्या बनेगा, CH3, CH2, CN, plus KBR, now come to next question, next question अगें नुकलियोफिलिक substitution reaction, नुकलियोफिलिक substitution reaction ही है, यह एक नेम रियाक्शन है, यहां पर आपको sodium phenoxide दिया है, और उसकी ethyl chloride के साथ में reaction दिया है, तो यह भी बहुत आसान reaction है, जिसमें CL के प्लेस पर क्या आजाएगा, O C6H5 आजाएगा, C2H5, O C6H5, plus NaCl, now come to next reaction, next reaction में आपको alcohol दिया है, और थाइनल क्लोराइड दिया है, अगेन यह एक nucleophilic substitution reaction है, और alkyl chloride बनाने की बहुत अच्छी reaction है, इस exclusive method to prepare alkyl chloride, तो OH के प्लेस पर CL आजाएगा, CH3, CH2, CH2, हाण यहाँ पर आपका CL आजाएगा, साथ में byproduct SO2 plus HCl, दोनों gases हैं और यह दोनों escape कर जाएगे reaction mixture से, तो almost in pure state आपको यह alkyl chloride मिलेगा, next reaction में किया दिया, आपको HBR का addition कराया है, यहाँ double bone पर HBR का addition कराया है, but in presence of peroxide, peroxide या H2 की presence में, यह एक anti-morconic of rule फोलो करेगा, anti-morconic of rule फोलो करेगा, जिसमें, जो negative part होगा reagent का, जो negative part होगा reagent का, यह कहाँ जाएगा, negative part यानि यहाँ पर BR minus आपको मिलेगा, देखो, HBR जब dissociate होगा, तो यह क्या बनाता है, H plus plus BR minus, ठीख है, तो H plus यहाँ positive part है reagent का, और BR minus negative part है, anti-morconic of rule में, जो positive part होगा, वो उस double bonded carbon पर जाएगा, जहाँ less number of hydrogen होगे, और negative part उस पर जाएगा, जहाँ more number of hydrogen होगे, जिस double bond पर more number of hydrogen होगे, यह है आपका anti-morconic of rule, तो ठीक है, CH2, यहाँ corner पर CH2 end में दिया है, यहाँ CH दिया है, more number hydrogen वाले पर BR जाएगा, तो compound बनता है आपका CH3, CH2, CH2 single bond, CH2 BR, next one में क्या दिया है, next में HBR दिया है और arrow पर कुछ नहीं दिया है, इसका मतलब है कि यहाँ पर moreconic of addition होगा, moreconic of addition होने वाला है, moreconic of rule follow होगा, उसके लिए क्या है, जो आपने अभी पढ़ा है, इसका just opposite हो जागा, यानि positive part क्या है, रिएजेंट का H है, वो वहाँ जाएगा, उस double bonded carbon पर जाएगा, जहाँ more number of hydrogen और वो कहाँ पर है, यहाँ, तो compound क्या बनेगा, CH3, CH का CH2 हो जाएगा, इस carbon पर BR आ जाएगा, और जिस पर already दो methyl लगे, एक methyl यह है, और एक methyl यह है, यह question आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा, next video में हम question number 19 करेंगे,